मद्यप्रदेश विधान सभा चुनाव को लेकर तमाम सियासी दल जो राजमाईश में लगे हुए हैं। मद्यप्रदेश में धर्म से लेकर आजम तक अपनी घुस्पैट रखने वाले महा मंदलेशुवर स्वामी वेरा गिननद गिरी और मिर्जी बाबा काफी चर्चा में रहे हैं। स्वामी वेरा गिननद गिरी के अपने भक्तों को मिर्ची की धोनी देने के कारण लोग उन्हें धीरे-धीरे मिर्ची भाबा कहने लगे। अलग-अलग जगर घुम कर भागवत कथा करने के दोरान मिर्ची बाबा के संपर्क कॉंग्रिस नेताओं से बढ़े। इसी दोरान वो पूर नुखे मंत्री और वरिष कॉंग्रिस नेता दिग्वजे सिंग के संपर्क में भी आये। यहीं से वहाई प्रोफाइल साधू बन गये। जैनकारे को मताबिट दिग्विजे सिंग नहीं मिर्ची बाबा को भोपाल के मिनानी रेसिडेंसी में एक लगजरी बंगला दिलाया था। यहां से मिर्ची बाबा का जलवा ऐसा बढ़ा की साल 2018 में पेदा के निधन पर उसने 20,000 लोगों को गाउं में तिहरवी का भोज दिया था। इस भोज में ततकालीन कॉंग्रेस सरकार के कई मंतरी और विधाय भी शामिल हुए थे। बदा दे कमलनाथ के निधन तुवाली कॉंग्रेस सरकार में मिर्ची बाबा को एक निगम का धक्ष बनाकर रागि मनतरी का दर्जा दिया गया था। साल 2020 की लोगसभा चनाव में मिर्ची बाबा ने भोपाल लोगसभा सीट से दिगवजे की जीतने की भाईशवानी भी की थी। पिछले साल अगस्त में मिर्ची बाबा खिला भोपाल के महिला थाने में एक महिला ने रेप की एफायार दर्ज कराई थी। आरूप था कि मिर्ची बाबा ने निसंतान महिला को जहां से मिलेकर अपने आश्रम में बुलाकर उसके साथ रेप किया था। इसके बाद उन्हें गिरफतार भी किया गया था। अब इकबर फिर मदपुदेश की सियासत में मिर्ची बाबा की चर्चा शुरू हो गई है। च लड़ कि बाद पर चर्चा शुरू है।